TheDesert यानी रेगिस्तान। जब भी हम कभी इस शब्द को सुनते हैं, हमारे दिमाग में एक अलग ही चित्र बन के आ जाता है। रेगिस्तान के नाम पर हमें एक विशाल रेतीला इलाका दिखता है, जहाँ बारिश नहीं होती, इलाका पूरा सूखा है और गर्म है और चारों तरफ केवल रेत ही रेत दिखाई देती है। लेकिन जो लोग रेगिस्तान का करीब से अध्ययन कर लेते हैं, उनका कुछ और ही मानना है और ये कहानी इसी पर आधारित है। इस कहानी में बताया गया है कि रेगिस्तान एक सुंदर जगह है और इसका एक अपना ही महत्व है। तो आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेगिस्तान के बारे में प्रचलित विश्वास और इसका एक उष्णकटिबंधीय बगीचा होना। अधिकांश लोगों के लिए जो ऐसे स्थानों पर रहते हैं जो कि जंगलों से ढका हो व पहाड़ियों से घिरा हो, रेगिस्तान की कल्पना कर पाना भी बहुत कठिन है। ज़्यादातर लोगों का यह मानना है कि रेगिस्तान रेत से ढकी अंतहीन जगह का नाम है। उनका विचार है कि यह सूखा, गर्म, जलहीन और आश्रयहीन होता है। उन्हें यह भी लगता है कि रेगिस्तान में बिल्कुल बारिश नहीं होती, जिसकी वजह से वहाँ कोई वनस्पति नहीं उग पाती है, किंतु यह बिल्कुल भी पूर्णतः सत्य नहीं है। विशेषज्ञ रेगिस्तान को एक सुंदर स्थान मानते हैं। उनके अनुसार रेगिस्तान विभिन्न व्यक्तियों, पशुओं और पौधों का घर है, जिन्होंने ऐसी गर्म और सूखी परिस्थितियों में रहना सीख लिया है। रेगिस्तान में हर समय घास से ढकी धरती नहीं मिलती है, वर्षा भी दुर्लभ होती है, पर जब भी यह होती है, रेगिस्तानी फूल खिल उठते हैं और तब यह स्थान किसी गर्म देश के बगीचे जैसा सुंदर हो जाता है। स्वच्छ जल का स्रोत मरुद्यान। रेगिस्तान जरूरी नहीं कि हमेशा एक सूखी रेत से भरी समतल भूमि हो, यहाँ पहाड़ियाँ व पर्वत भी हो सकते हैं, इसमें मरुद्यान भी हो सकता है। मरुद्यान रेगिस्तान के बीच यात्रियों के लिए एक आरामदायक स्थान है। कठोर रेगिस्तान के बीच ऐसे दृश्य काफी शांतिदायक होते हैं। मरुद्यान किसी रेगिस्तान के बीच में किसी झरने या जल स्रोत के आसपास स्थित एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां किसी वनस्पति के उगने के लिए पर्याप्त अनुकूल परिस्थितियां उपलब्ध होती हैं।
अब बात करते हैं कि रेगिस्तान में जीवन यापन कैसा होता है। एक रेगिस्तान थार मरुस्थल, जो कि भारत के पश्चिमोत्तरी भाग में स्थित है, की तरह गर्म भी हो सकता है और यह लद्दाख, जो कि जम्मू कश्मीर राज्य के पूर्व में स्थित है, की तरह ठंडा भी हो सकता है। साधारण तौर पर जब किसी स्थान पर जल या वनस्पति कम या बिल्कुल नहीं होते हैं तो लोग इसे रेगिस्तान कहते हैं। जो रेगिस्तान लगभग पूर्णतः जलविहीन होते हैं, वहाँ रेत के टीले बन जाते हैं। ये टीले रेगिस्तान में अपना स्थान बदलते रहते हैं। रेत के टीले रेत के ढेर से युक्त टीले होते हैं, जो कि रेगिस्तान में चलने वाली तेज हवाओं से इकट्ठी हुई रेत से बनते हैं और यह अंतहीन रूप से हिलते रहते हैं। रेगिस्तान की ऐसी सूखी व स्थान बदलने वाली रेत में बहुत ही कम पौधे बच पाते हैं। अब बात करते हैं रेगिस्तानी पशु व पौधों के बारे में। सभी जीवों को पानी की आवश्यकता होती है। रेगिस्तान में पाए जाने वाले पशु व पौधे कम पानी में जीवित रहने में सक्षम हैं। ऊंट इनमें से ही एक ऐसा जानवर है जिसे रेगिस्तान के जहाज के रूप में भी जाना जाता है। यह कई दिनों तक बिना पानी के रह सकता है। कारण यह है कि ऊंट एक समय में खूब पानी पीते हैं और इन्हें पसीना भी कम आता है। यह शरीर के उच्च तापमान को सहन कर सकता है, इसीलिए जो पानी यह पीते हैं वह काफी समय तक इनके शरीर में बना रहता है। रेगिस्तान के छोटे प्राणी पानी नहीं पीते हैं। वह दिन के समय भूमिगत गड्ढों में छिप जाते हैं। वह केवल रात को खाने के लिए ही बाहर आते हैं। यह उन्हें चरम रेगिस्तानी तापमान से बचने की अनुमति देता है। इसके अलावा इनमें से कुछ जानवरों को पौधों के रस और कुछ को मीट की नमी से उनकी आवश्यकता के अनुसार पानी मिल जाता है। कैक्टस जैसे रेगिस्तानी पौधे अपने मोटे तनों की बदौलत पानी को स्टोर करने में सक्षम हैं। ऐसे पौधों की जड़ें जमीन की सतह के नजदीक होती हैं, अतः यह हल्की वर्षा से भी नमी ले लेते हैं। सुरक्षात्मक आवरण का रेगिस्तान में मौजूद ना होना। तापमान में विविधता और सूखापन रेगिस्तानों की विशिष्ट विशेषताएं हैं। हमारे शहरों व गांवों में आर्द्र जलवायु रहती है। हवा में मौजूद नमी एक चादर की तरह काम करती है। यह सूर्य की गर्म किरणों से धरती की रक्षा करती है। अतः दिन में धरती बहुत गर्म नहीं हो पाती। वही चादर रात में धरती की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती, अतः रात में धरती अधिक ठंडी नहीं हो पाती। इस प्रकार 24 घंटे के तापक्रम में अधिक बदलाव नहीं होता है।
क्योंकि ऐसी चादर रेगिस्तान में नहीं है, इसीलिए दिन और रात के तापक्रम में वहाँ बड़ा अंतर हो जाता है। दिन में तापमान बहुत बढ़ जाता है, उसी तरह से रात में यह बहुत गिर जाता है। रेगिस्तान का महत्व। रेगिस्तान निश्चित रूप से सभी के लिए प्रकृति का एक उपहार है। इसका महत्व वैसा ही है जैसा कि प्रकृति के अन्य उपहारों जैसे कि वन और महासागर का है। सिर्फ इसीलिए कि रेगिस्तान सूखे व गर्म है, हमें उन्हें पृथ्वी का बेकार हिस्सा नहीं मानना चाहिए, बल्कि हमें उसे प्रकृति का आशीर्वाद मानना चाहिए। आशा है रेगिस्तान पर आधारित इस कहानी से आपका रेगिस्तान के प्रति नज़रिया ज़रूर बदला होगा। अब आप भी समझ रहे होंगे कि रेगिस्तान हमारी पृथ्वी का कितना महत्वपूर्ण हिस्सा है।